हेलो दोस्तों, welcome to road to IIT। और आज हम लोग बात करने वाले हैं national institute of technology Karnataka, that is Surathkal. उसको सूरतकल के नाम से भी जाना जाता है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के या फिर NITK या NITS भी बोला जाता है। One of the best NITs, जिस हम हर बार बात करते हैं, ठीक है, टॉप फोर NITs की हम बात करते हैं, ठीक है, तो उसमें हमेशा ये इसका नाम रहता है। हमने NIT Trichy, NIT Warangal और ये हमारी तीसरी NIT का हम रिव्यू कर रहे हैं। नेक्स्ट मैं आऊँगा NIT Rourkela पे, ठीक है, और यही चार हमेशा टॉप में रहती है। तो पहली चीज़ कि अभी देखिए, इस बार जो 2020 का NIRF ranking आया था उसमें इसने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया था और ये थर्टीन्थ रैंक पे थी, ठीक है, मतलब कि जो टॉप NITs है उसमें सेकंड रैंक पे, NITs में इसका रैंक था सेकंड। ये इंप्रूव हुआ है। Last year NIT Rourkela second rank पे थी और इस बार NIT Surathkal second rank पे आई है। ओवरऑल रैंकिंग बात करें तो 33, QS ranking जो आती है उसमें सिक्सटी थर्ड रैंक इसका आया है, ठीक है, बहुत ही अच्छा रैंकिंग हमें देखने को मिल रहा है। रैंकिंग देखना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रैंकिंग हमेशा बहुत ज़्यादा डिफरेंट पर्सपेक्टिव से दी जाती है। ज, आ, मैंने एक रैंकिंग पे वीडियो बनाया हुआ है, हमारी जो playlist है After JEE उसमें आपको वो सारे के सारे वीडियो मिल जाएंगे, तो वो आप ज़रूर से देखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कैंपस, इसका, इसकी जो one of the best quality है वो है इसका कैंपस। आप कैंपस देखिए, कुछ मैं आपको फोटो लेके आया हूँ, देखिए ये उसका एक ओवरऑल अपर व्यू है, स्टार्टिंग का जो ये अपर व्यू है और एंट्रेंस वाला व्यू ये है, ठीक है, ये दोनों एंट्रेंस सेम ही व्यू है, लेकिन ये ऊपर से लिया गया है। ये भैया इस कॉलेज की एक सबसे बड़ी स्पेशलिटी है जो शायद तक किसी कॉलेज में नहीं है, कि इस कॉलेज के पास आप बोल सकते हो आ, इस साइड में ये इसका रास्ता है, यहाँ से ही आपको बीच मिल रहा है, ठीक है, this is really a beach, ठीक है। तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे मैंने सुना है, मैं कभी विजिट नहीं किया हूँ, लेकिन मैंने ऐसा सुना है कि फ्रेशर्स पार्टी या कुछ भी होता है तो यहाँ पे ये मोस्ट प्रोबेबली यहीं पे आसपास कहीं पे होता है, ठीक है। तो बहुत ही सुंदर जगह है, आप देख सकते हो ये व्यू ही कितना सुंदर है, ठीक है। और ये मैंने एक्चुअली ये फोटो मैंने ऑफिशियल वेबसाइट से ही लिया है। आ, देखो ये वाला है एक और इमेज, then हाँ ये भी मैंने ऑफिशियल वेबसाइट से लिया है, देख सकते हो आप। ग्राउंड्स है आ, आ, खेलने के लिए, स्विमिंग पूल है स्पेशल, ये बीच वाला जो अभी हमने देखा था वो है, ठीक है, ये भी बीच वाला इमेज है, NIT लिखा हुआ है। तो ओवरऑल बहुत ही अच्छा कैंपस हम इसका मान सकते हैं, काफ़ी बड़ा कैंपस है। एरिया वेरिया सब मैं बताऊंगा आगे। कौन कौन सी ब्रांचेस बीटेक के लिए, ठीक है, अंडर ग्रेजुएट यूजी प्रोग्राम के लिए कौन कौन सी ब्रांचेस अवेलेबल है आप देख सकते हो। पहला है chemical, civil, computer science and engineering, ठीक है। Then we have electrical and electronics, electronics and communication and information. मतलब कि कंप्यूटर सेक्टर की अगर बात करें तो तीन इंपॉर्टेंट ब्रांचेस हैं यहाँ पे, CS, computer science and engineering, CSE, information IT and EC. EC भी थोड़ा थोड़ा उसी साइड लीन करता है, लेकिन most probably IT and computer दोनों है यहाँ पे, तो आप दोनों में से कोई भी ले सकते हो, that's really good. और दोनों का कट ऑफ भी ऑलमोस्ट सेम ही जाता है, ठीक है। कंप्यूटर का हमेशा थोड़ा ज़्यादा जाता है, IT का उसके थोड़ा सा पीछे रहता है वो।
Then we have mechanical, metallurgical and material and then mining, ठीक है। माइनिंग भी यहाँ पे है। माइनिंग के बारे में जब आएगा तो मैं बताऊंगा। राउरकेला में one of the oldest branch है माइनिंग, तो माइनिंग राउरकेला का भी बहुत अच्छा माना जाता है। वो राउरकेला की बात आएंगी तब हम मैं उस पर बताऊंगा। स्पेशल कुछ क्वालिटीज़ की जो फैसिलिटीज़ है, लाइब्रेरी है, career development centre, central computer centre, health care centre, resident engineer office, guest house, campus amenities and other grievances भी यहाँ पे अवेलेबल है। बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ भी अच्छी कॉलेज प्रोवाइड करता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हर बार आ, बच्चों का इंटरेस्ट इसी में रहता है वो है Placements. तो यहाँ पे दो पैरामीटर्स दिखाया इन लोगों ने, Placements एंड हायर स्टडीज। तो ये आपको जो दिख रहा है, ठीक है, ध्यान से समझना, प्लेसमेंट हायर स्टडी मैंने आपको बताया। यहाँ पे आपको ये जो दिख रहा है ये है यूजी, यूजी 2017, 2018 एंड 2019। यूजी मतलब अंडर ग्रेजुएट जो आप, आप लोग करने वाले हो बीटेक, पीजी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट जो है एमटेक, और ये है एमसीए। एमसीए का अभी हमें देखने की जरूरत नहीं है। तो आप अगर इन दोनों में देखो तो यूजी का आप देखो ओवरऑल प्लेसमेंट रेशियो आप देख सकते हो 86.4, 87.9, 87.9। This is overall placement ratio, मतलब कि इतने बच्चों का प्लेसमेंट हुआ है। और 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 आप देखो प्लस 11.6 बच्चे हायर स्टडीज में गए। हायर स्टडीज मतलब कि M Tech, P H D and other things, तो एमबीए अदर थिंग्स, ठीक है, 8.9% और 11.6%। तो ओवरऑल 100 में से काफी अच्छा प्लेसमेंट पर हायर स्टडीज इन लोगों ने मिला के दिया है, ठीक है। जो कई कॉलेजेस होते हैं, जैसे कि हमने ट्रिची वारंगल में देखा था, वो लोग जो प्लेसमेंट परसेंटेज देते हैं, तो आप लोगों सोच रहे होंगे कि क्या वहां के बच्चे हायर स्टडीज में नहीं जाते? नहीं, वो लोग जाते हैं, लेकिन वो लोग उनको एक्सक्लूड कर देते हैं। मतलब अगर सपोज के उन लोगों के पास अगर 100 बच्चे हैं, 100 में से अगर 20 हायर स्टडीज में जाना चाहते हैं, उन लोगों ने अप्लाई ही नहीं कर रहे हैं, तो बाकी बचे 80, तो वो जब प्लेसमेंट का जब रेशियो काउंट करते हैं तब वो ये 80 में से ही काउंट करते हैं कि 80 में से सपोज कि मेरे 72 बच्चे प्लेस्ड हुए हैं, that means कि 90% बच्चों का मेरा प्लेसमेंट यहाँ पे हुआ है, तो वो इस हिसाब से डिसाइड करते हैं। इन लोगों ने क्या किया है कि इन लोगों ने 100 में से अगर 72 बच्चे प्लेसमेंट हुए हैं तो 72% बच्चे प्लेस हुए और बाकी के 20 हायर स्टडीज में गए हैं, तो उस हिसाब से उन लोगों ने अपने हिसाब से काउंट करके बताया है, ठीक है। तो यहाँ पे कंबाइंड आप देख सकते हो काफी अच्छा है, ये ओवरऑल है। ये एक, एक और चीज बता दूं, ये ओवरऑल है, मतलब कि मैंने जो 9 ब्रांचेस बताई हैं वो 9 ब्रांच का एवरेज इतना आ रहा है, ठीक है, दैट्स रियली गुड। तो आप सोच सकते हो कंप्यूटर, IT, EC, मैकेनिकल, उन सब में काफी अच्छा उनका प्लेसमेंट गया होगा, ठीक है। Then next important thing is cut off. ये जो है ये 2018 का Cut-off है और मेरे पास 2019 का भी Cut-off है। तो Cut-off मैं इस बार इतना Cut-off पे फोकस नहीं कर रहा हूँ, उसका रीजन है क्योंकि इस बार काफी कम बच्चों ने, मतलब ऑलमोस्ट 2 लाख बच्चों ने एग्जाम नहीं दिया, तो Cut-off में ह्यूज वेरिएशन आने वाला है, ठीक है। तो हम प्रीवियस ईयर्स के हिसाब से प्रेडिक्ट करना हमारे लिए टफ हो जाएगा। लेकिन अगर ऊपर ऊपर से आइडिया ले तो होम स्टेट के बच्चों के लिए देखो 928 से 3174 For C S and engineering and other state के लिए देखो, हमेशा अदर स्टेट में ज़्यादा ही होता है, uh, मतलब ज़्यादा मार्क्स चाहिए, कम रैंक चाहिए, one four two, one four four two. तो ये सी एस के लिए। मैकेनिकल के लिए देखो थ्री सेवन एट थ्री से one one one, one one four six four, यहाँ पे भी देखो, ठीक है। इसी तरह से आई टी में भी देखते हैं, आई टी कहाँ गया, आई टी लास्ट में, जस्ट अ सेकंड स्क्रॉल करता हूँ मैं ऊपर। हाँ, आई टी में देख सकते हो आप थ्री टू जीरो एट से six seven one four, one five four zero से थ्री वन थ्री सेवन। तो आई टी का भी काफ़ी अच्छा कट ऑफ जाता है इसका। उसके अलावा जो बाकी ब्रांचेस है उसके आप कट ऑफ आपकी स्क्रीन पे आप पॉज करके भी वीडियो पॉज करके देख सकते हो, ईसी का भी देख सकते हो, आप सारी ब्रांचेस का आप देख सकते हो। सिमिलरली यहाँ पे है टू जीरो वन नाइन का कट ऑफ आप देख सकते हो, कंप्यूटर साइंस में नाइन सिक्स जीरो से three one eight four eight one, most probably ये, अ, शायद तक होम स्टेट का ही कट ऑफ है, ठीक है। तो लेकिन आप इतना ध्यान मत दो अभी कट ऑफ पे, क्योंकि आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अगर आपको सी एस में चाहिए, अगर आपको सी एस में चाहिए और ये चार NITs में चाहिए तो एटलीस्ट अगर आप होम स्टेट में हो तब आपका ग्रेटर देन थाउजेंड में आपका पॉसिबल है। लेकिन अगर आप अदर स्टेट में हो तो आपको लेस देन थाउजेंड में ही अगर आपका जे डबल ई मेंस का रैंक है तब आपको इस चार में कंप्यूटर साइंस में या Engineering में आपको मिल सकता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक है, ओके। इसके अलावा अगर आपको ओवरऑल कट ऑफ देखना है कि, अ, वन, अ, फर्स्ट, फर्स्ट राउंड से, राउंड वन से, अ, अगर आपको राउंड सेवन तक का सारा का सारा कट ऑफ देखना है, ठीक है, तो आपके पास ये लिंक अवेलेबल है, ये लिंक कॉमन है, इस पे जाके आप एनआईटी का कॉलेज एंटर करो, आप separate department wise cut off देख सकते हो, आप सेपरेट राउंड वाइज भी कट ऑफ देख सकते हो। तो इस लिंक पे जाके आप हमेशा अपने कट ऑफ चेक कर सकते हो, ठीक है, ओके, नो प्रॉब्लम। यहाँ पे कुछ कैंपस के बारे में थोड़ी कुछ चीजें इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट चीजें लिखी हुई है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो टू नाइन्टी फाइव एकर्स में फैला हुआ बड़ा सा कैंपस है यहाँ पे। अदर फैसिलिटीज है, self sufficient, uh, in every aspect, health care centres है यहाँ पे, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है, ऑडिटोरियम है, दो सौ सीटर ऑडिटोरियम है, ठीक है, ओपन एयर थिएटर भी है अठारह सौ कैपेसिटी का, twenty four x seven, comprehensive security and fire safety measures है। ये कैंपस का वन सेकेंड फोटो, ये मैंने ऑफिशियल वेबसाइट में से ये पार्ट उठाया है, ठीक है। इसके अलावा ये क्या है कि ये Placements जो इस बार आए थे उसमें कौन सी कौन सी कंपनीज विजिट की थी, मैं थोड़ा थोड़ा सा ही मैंने स्क्रीनशॉट लिया है, तो आप देख सकते हो ऐसा पूरा लिस्ट आपको उसकी वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। ह्यूमन रेशिया, एवी वोल्वो, ए एम डी, ठीक है, ए बी बी ग्लोबल, आप देख सकते हो आर्या टेक्नोलॉजीज, ए एम डी, आई बिल्ड, ठीक है, काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनीज यहाँ पे विजिट हुई। सिर्फ एक छोटा सा लिस्ट डाला है, बहुत बड़ा लिस्ट था तो मैंने एक ही पेज डाला है जिससे आपको दिखाने के लिए। सो दैट्स इट। अच्छी कॉलेज है, टॉप अभी तो आज के इस साल के रैंक की बात करें तो सेकंड रैंक पे है ये, ठीक है, सेकंड रैंक है इसका इन टॉप NITs, अगर टॉप NITs की बात करें, और अगर टॉप Engineering कॉलेज की बात करें तो थर्टींथ रैंक है, ठीक है। टॉप Engineering कॉलेज की बात करें तो one of the best college इसे माना जा सकता है। तो मोस्ट प्रोबेबली इस, इस बार इसका कट ऑफ हाई जाने की पॉसिबिलिटी थोड़ा है, ठीक है। तो समझ सकते हो कि इट्स रियली गुड कॉलेज, काफ़ी स्कोप इसमें अच्छा है। तो हाँ, that's it for this video guys.
वीडियो को अगर आपको पसंद आया तो ज़रूर से Like कर दीजिए, वीडियो को ज़रूर से अपने साथ फ्रेंड्स के साथ Share करिए। हमारा जो playlist है After JEE, ठीक है, इस नाम का playlist मैंने बना दिया है, वो आपको हर प्रकार का गाइडेंस प्रोवाइड करने वाला है। मैं टॉप NITs का रिव्यू बनाना स्टार्ट कर दिया है, टॉप NITs का भी बनाऊंगा, कैसे चॉइस फिलअप करना है, हर एक डिटेल्स आपको एनालिसिस मिलेगा। तो आप ज़रूर से इस playlist को फ्रेंड्स के साथ Share करिए, वीडियोस को Share करिए, और कोई भी डाउट हो तो आप हमें Comment कर सकते हैं, या फिर कोई पर्सनल डाउट हो तो आप हमें हमारे email address roadtoiit12@gmail.com पे ईमेल भी कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।